आज हम जिस फिल्म के बारे में बात करने जा रहे हैं वो है The Nice Guys चुकि रिलीज हुई थी 2016 में ये एक्शन कॉमेडी फिल्म है जिसको डिरेक्ट किया था शेन ब्लैक ने फ्रेंड्स अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें तो चलो स्टार्ट करते हैं फिल्म की शुरुवात 1977 में लॉस एंजलेस से होती है जहां बॉबी नाम का यंग लड़का अपनी फेवरेट पॉन स्टार मिस्ट हो जाता है मरते वक्त मिस्टी बोलती है यह कहकर वो मर जाती है अब एंट्री होती है जैक्सन हिली की जो एक किशोर लड़की का पीछा कर रहा होता है ताकि उससे तीन गुना उम्र में बड़े बॉइफ्रेंट का पता लगा सके और उसको सबक सिखा सके जो वो करता भी है और यही हिली का काम है अब मार्च को दिखाया जाता है जो कि सूट बूट में पानी के टब में ही सो गया था जादा नशे में होने के कारण अचानक उसके फोन पर उसकी बेटी होली का मेसेज आता है और वो उसे याद दिलाती है कि आज मेरा बर्थडे है और आपको काम प में एक बुड़ी औरत अपने पती को ढूंड रही होती है, वो कहती है मेरे पती फ्यूनरल वाले दिन से ही लापता हैं, प्लीज उन्हें ढूंड दो, Marj की नजर उस बुड़ी औरत के पती के अस्तियों पर पढ़ती है, जो सामने ही रकी होती हैं, मार्च भी पक्का होता है और कहता है समझ लो मैंने आपका केस सॉल्फ कर दिया वहीं अमीलिया नाम की एक लड़की हिली को हायर करती है और बताती है कि दो आदमी मेरा पीछा कर रहे हैं वो हर जगह मेरे बारे में पूछते रहते हैं मुझे उनसे पीछा छुडवाना है और उनकी डिटेल्स के साथ वो हिली को पैसे देती है हिली पैसे गिनता है और कहता है समझो छूड़ गया पीछा वहीं मार्च भी अमीलिया को ढून रहा होता है चुकि उसके काफी केसिस में से एक केस ये भी होता है वो उसकी छानबीन के लिए एक पब में जाता है और बार्टेंडर से अमीलिया के बारे में पूछता है लेकिन जब वो नहीं बताता तो मार्च उसे नोट से बनी हुई एक छोटी सी शर्ट दिखाता है और कहता है ये मार्च चुपके से बार के अंदर घुसने की कोशिश करता है वो बार की गेट पर घुसा मार कर शीशा तोड़ने की कोशिश करता है लेकिन ना समझी में वो अपने ही हाथ की नस कटवा बैठता है और बैचारे को हॉस्पिटल जाना पड़ता है हाथ की नस काटने की वज़े कि हास्पिटल में सिस्टर मार्च को समझाने आती है कि आत्मत्या नहीं करनी चाहिए और उससे बोलती है कि क्या तुम भगवान को ढूंडना चाते हो लेकिन मार्च बड़े ही भूलेतन से बोलता है मैं अमीजिया को ढूंडना चाता हूं अगले दिन हिली तयार होता है और उन्हें ढूंडने लग जाता है जो अमिलिया का पीछा कर रहे होते हैं मार्च भी उनमें से एक होता है हिली मार्च के घर पहुंसता है और उसके धुलाई करने के बाद उसका हाथ तोड़ कर उसे वौन करता है कि दुबारा अमीलिया का पीछा ना करे और चला जाता है अब जैसे ही हिली अपने घर पहुंसता है तो उसका इंतजार दो आदमी कर रहे होते हैं जो अमीलिया का पीछा कर रहे थे और वो हिली पर हमला करने की कोशिश करते हैं लेकिन हिली चलाकी से अपनी गण निकालता है और उन्हें खदेड देता है. वही मिस्टी की आंटी मिस्स गलेन मार्च को हाईर करती है और कहती है कि मैंने मिस्टी को जिन्दा देखा है. लेकिन मार्च का कहना है कि उसे डॉक्टर ने मरा हुआ गोशित किया था. लेकिन इसके बावजूद मिसिस ग्लैन को पूरा यकीन है कि उसने मिस्टी को जिन्दा देखा है और उसे ढूंडने पर जोर देती है अब हिली उन गुंडों से एंकाउंटर के बाद मार्च से कोलाबरेट करता है और वो पहले अमीलिया को ढूंडने का फैसला करते हैं मार्च और हिली अमीलिया के पॉल्यूशन विरोधी विरोध ग्रूप से मिलते हैं और पूस्ताच करते हैं वहीं उनके मुलाकात चैथ से होती है जो उन्हें अमीलिया के बॉइफ्रेंड डीन के जले हुए घर में ले जाता है जो आग में जलकर मर गया था उन्हें पता चलता है कि अमीलिया और डीन मिस्टी के साथ एक एकस्पेरिमेंटल मुवी पर काम कर रहे थे जिसे हाउ डू यू लाइक माइकार बिग बॉई कहा जाता है दोनों फिल्म के फाइनेंसर सिड की तलाश में पार्टी में गुसपैट करते हैं हिली को तलाशी से पता चलता है कि फिल्म गायब है जबकि वहीं मार्च की बेटी होली भी चुपके से उनके साथ आई होती है वो भी अपने एंट पर अमीलिया की खोच करना शुरू करती है शराबी मार्च नशे में जुमने लगता है और लड़कडाते हुए खाली मैदान में जाकर गेरता है और वहीं सिड की डेड बॉडी देखता है अब हुली जो ज़दा अमीलिया के बारे में पूस्ताच कर रही होती है उस पर शक हो जाता है और उसे उसी आदमी के पास ले जाया जाता है जो हिली से पूस्ताच करने गया था वो हुली को कार में बैठा ही रहा होता है कि उसके नजर अमीलिया पर पड़ती है और वो गोली चला देता है लेकिन हुली उसका हाथ पकड़ लेती है और Amelia की मदद करती है होली और Amelia दोनों भागने में कामियाब हो जाती है अचानक वो देखती है वो ही गुंडा उनका पीछा कर रहा होता है कि तबी एक कार उसको उड़ाकर चली जाती है उनका पीछा करते हुए हिली भी वहां पहुंसता है और जखमी गुंडा बताता है कि उसके बॉस ने जॉन बॉय नाम के एक हिट मैन को Amelia, मार्च और अन्य सबी गवाओं को मारने के लिए बेजा है और बताते ही उसका खेल खत्म हो जाता है पुलिस भी घड़ना स्तल पर पहुंसती है और तभी मार्च और हिली की मुलाकात Amelia की मा जुडित से होती है जो जस्टिस डिपार्टमेंट में एक हाई रैंकिंग ऑफिसर होती है जो दावा करती है कि Amelia ब्रह्म में है और उसका मानना है कि वो उसे मारना चाती है जुडित अपनी बेटी को खोजने के लिए दोनों को काम पर रखती है और जैसे ही जुडित उन्हें पे करने के लिए अपना चेक साइन करी रही होती है दस हजार डॉलर का कि तभी मार्च ओवर स्मार्ट बनते हुए हिली को आख मारते हुए जुडित से बोलता है देखिए ये काम बहुत रिस्की है इसके लिए हमें ज़्यादा पैसे चाहिए होंगे कम से कम पाँच हजार डॉलर जुडित फटाफट पुराना चेक फारती है और नए पाँच हजार डॉलर का चेक उन्हें थमा देती है एक रात मार्च काफी एमोशनल होता है और काफी शराब भी पी रहा होता है हिली उसके पास आता है तो उसे पता लगता है कि मार्च ने कैसे अपने ना सुनने की प्रॉब्लम से अपनी वाइफ को खो दिया था उसका घर जल गया था क्योंकि उसमें गैस लीक हो रही थी मार्च की वाइफ ने उसे चिताया भी था शायद गैस लीक हो रही है लेकिन अपने ना सुन पाने की वज़े से वो लापरवा हो गया था और पूरे घर के साथ उसके वाइफ भी जल गई थी अब मार्च और हिली एरपोर्ट होटेल में जाते हैं जो हिली को उस रात की पार्टी में छानबीन से एड्रस मिला था जहां अमीलिया फिल्म के लिए डिलर्स से मिल रही है जान बॉय उनसे पहले पहुंच जाता है और वो एक एक करके डिलर्स को मारता है और जल्द बाजी में वो वहां से निकल जाते हैं ताकि पुलिस उनको इस कतले आम में ना पकड़ ले वो कार्म को साइड में लगा कर बहस ही कर रहे होते हैं कि उन्हें वापस जाना चाहिए अमीलिया को बचाने के लिए तब ही अमीलिया उनकी कार पर कूथती है और उन पर गोली चला कर बेहोश हो जाती है वे उसे मार्च के घर ले जाते हैं जहां वो बताती है कि उसकी मां काटल जैसे डेट्रोइट वहां निर्माताओं की जेब में है और वो उनके साथ मिलकर कैटलेटिक कनवर्टर जो पॉलूशन होने से रोक सकता है उस पर रोक लगा देगे ताकि उन वहां निर्माताओं के ज़्यादा पैसे खर्च ना हो सके साथ ही उनकी मिली भगत को उजागर करने के लिए उसने वो फिल्म बनाई थी अगर वो फिल्म थेटर में रिलीज हो जाती तो उनके पास बचने का कोई और रास्ता नहीं रहता इस वज़े से उन्होंने मेरे बॉइफरेंट को मरवा डाला और अब मुझे मरवाने के लिए मेरे पीछे पड़े है अचानक जूडित की सेकेटरी टैली का फोन आता है और वो बताती है कि जूडित एक लाख डॉलर की मांग कर रही है मुझे तो उस पर शक हो रहा है कहीं वो गलत काम तो नहीं कर रही लेकिन मरच उसको बताता है कि उन्हें अमीलिया मिल गई है और वो उनके पास ही है उसी के घर में वो भी जखमी हालत में तब ही टैली बोलती है ठीक है मैं उनके फैमिली डॉक्टर को भेजती हूँ तुम वो एक लाग डॉलर मुझसे ले लो और डिलिवर कर दो और साथ ही कहती है मुझे किसी और पर भरोसा नहीं है मरच और हिली कैश लेने पहुंच जाते हैं और टैली उन्हें कैश से भरा हुआ ब्रीफ केस पकड़ाते हुए बोलती है कि ये सारे पैसे मैंने अपने हातों से गिने हैं और वो पैसे लेकर निकल जाते हैं वाफसी में कार ड्राइव करते वक्त मरच की आँख लग जाती है और वो गाड़ी का एकसिडेंट कर देता है और ब्रीफ केस छिटक कर गिर जाता है जिसमें सिर्फ कागस के टुकडे निकलते हैं हिली अंदाजा लगाता है कि इसमें कोई चाल है वो तबी अपने घर की तरफ वापस कार गुमाते हैं क्योंकि उन्हें ऐसा लगता है कि अमीलिया पर जरूर अटैक होगा और जो भी वो बता रही है वो सच है मार्च और हिली की गैर मौजूदगी में जॉन बॉई डॉक्टर बनकर अमीलिया को मारने पहुंच जाता है लेकिन होली उसकी बातों से अंदाजा लगा लेती है कि वो डॉक्टर नहीं है और वो उस पर गन तान देती है लेकिन जॉन बॉई होली की फ्रेंड जैसिका को पकड़ लेता है और खिड़की से बाहर फैंक देता है और तबी मार्च और हिली भी वहां पहुंच जाते है उनके बीच गन फाइट शुरू हो जाती है और जॉन बॉई वहां से निकलने में काम्याब हो जाता है अमीलिय अभी गोलियों के आवाज सुनकर होश में आ जाती है और वो खिड़की से कूट कर भाग जाती है रास्ते में वो एक कार को रोकती है उन्फोर्चनेटली उसमें जॉन बॉय होता है और वो उसे वही शूट करके निकल जाता है पुलिस अब मार्च और हिली से पुस्ताच करती है लेकिन उनके खिलाफ कोई सबूत नहीं मिलता तो वो उन्हें छोड़ देती है मार्च, होली और हिली मार्च के घर वापस पहुंसते हैं और सोच ही रहे होते हैं जूडित के बारे में कि उसे कैसे पकड़ा जाए तब ही मिस्स ग्लेन उनके पास पहुंसती और शिकायत करने लगती है कि जो केस मैंने तुमें दिया था मेरी बतीजी मिस्टी माउंटेन के लिए तुमने अभी तक उसे सॉल्व क्यों नहीं किया और वो हिली से कहती है कि इस आदमी पर कभी भरोसा मत करना और जैसे ही वो बताती है मरने के दो दिन बाद उसने उसे रेक टॉप पहने हुए देखा था तो हिली समझ जाता है और जल्दी से मिस्टी के घर ले जाने के लिए कहता है और जब वो घर पहुंसते हैं तो उन्हें देखता है प्रोजेक्टर मार्च और हिली पूरी कहानी समझ जाते हैं और वो मिस्टी को बताते हैं दरहसल उन्होंने जिसको देखा वो असली Misty नहीं बलकि प्रोजेक्टर पर चलाई गई एक पिक्चर थी जिसमें Misty को उन्होंने देखा था लेकिन जब वो प्रोजेक्टर में देखते हैं तो उसमें से फिल्म गायब होती है अब वो पता लगाते हैं चैट लॉस एंजलेस में ओटो शो में प्रोजेक्टर निस्ट है और वो इस प्रोग्राम में वो ही फिल्म चलाने जा रहा है जो अमीलिया ने चुपके से दूसरी फिल्म के साथ एडिट कर दी थी मार्च और हिली ओटो शो में पहुँच जाते हैं और उनके पीछे पीछे होली भी वो प्रोजेक्शन रूम में एंटर करते हैं और फिल्म ढूंडी रहे होते हैं कि तबी टैली अपनी रिवॉल्वर के साथ उन्हें रोकने की कोशिश करती है लेकिन होली बड़ी ही चलाकी से मार्च और हिली को मुसीबत से निकाल लेती है मार्च और हिली चैट को धूंडते हैं लेकिन आटो शो के दोरान ही फिल्म चल जाती है जिसके बीच में ही अमीलिया की वो फिल्म भी चलती है जो उसने उन सब करप्टेड लोगों के खिलाफ बनाई थी और एडिट करके दूसरी फिल्मों के साथ जोड दी थी अब जूडित और उसके साथी फिल्म को हासिल करने के लिए जीतोड कोशिश करते हैं लेकिन मार्च और हिली अपनी बहदुरी दिखाते हुए फिल्म को पुलिस तक पहुचाने में कामियाब हो जाते हैं जूडित को अरेस्ट कर लिया जाता है लेकिन वो जोर देकर इस ब लगाने की कोशिश करेगा कुछ दिन बीच जाते हैं हिली बार में शराब पी रहा होता है और मार्च उसके पास आता है और अपनी नई एजनसी दनाइस का एड दिखाता है और दोनों हसते हुए अपना जाम टकराते हैं और इसी के साथ फिल्म खत्म हो जाती है थैंक्स फ